लोकसभा चुनाव को लेकर लगातार आरजेडी के ओर से कैंडिडेट के नाम जारी किए जा रहे हैं, सिंबल दिया जा रहा है। साथ ही साथ चुनावी मैदान में अब आरजेडी के कैंडिडेट एक के बाद एक करके उतरने लगे हैं। इस बीच बिहार के Sheohar Loksabha सीट को लेकर बड़ी खबर सामने आई है। देखिए, Sheohar Loksabha सीट पर आरजेडी ने कैंडिडेट फाइनल कर दिया है। लालू यादव और Tejashwi Yadav ने मैदान में अपने प्रत्याशी को उतार दिया है। देखिए, शिवहर में जेडीयू के कैंडिडेट Lovely Anand है, रमा देवी का टिकट कटा है यहां और वैश्य बहुल इलाका है Sheohar Loksabha सीट, जहां से अब आरजेडी ने भी कैंडिडेट के नाम पर मुहर लगा दी है। तो देखिए, कौन होगा आरजेडी का कैंडिडेट, कौन शिवहर के चुनावी रण में उतरने जा रहा है आरजेडी के टिकट से, नाम फाइनल हो चुका है। Ritu Jaiswal सिंहवासिनी पंचायत की मुखिया रही है, सीतामढ़ी के परिहार विधानसभा क्षेत्र से आती है। 2020 के चुनाव में Ritu Jaiswal ने परिहार विधानसभा सीट से आरजेडी के टिकट पर चुनाव भी लड़ा। हालांकि बहुत कम मार्जिन से Ritu Jaiswal चुनावी मैदान में पटखनी खा गई थी, पछाड़ खा गई थी, हार मिली थी वहां, लेकिन Ritu Jaiswal पार्टी के साथ मजबूती से खड़ी रही। Ritu Jaiswal ने पार्टी को मजबूत किया और क्षेत्र में पसीना बहाते भी Ritu Jaiswal नजर आई। और अब लोकसभा के चुनाव में वैश्य बहुल इलाके हैं शिवहर, वहां से आरजेडी ने वैश्य जाति से आने वाले Ritu Jaiswal को मैदान में उतारा है। देखिए, Ritu Jaiswal के बारे में आपको यह भी जानना जरूरी है कि Ritu Jaiswal के पति अरुण कुमार आईएएस अधिकारी रहे हैं और Ritu Jaiswal ने अपने पंचायत में जिस तरीके से काम किया, जब वो मुखिया रही, 2016 की मैं बात कर रहा हूं, तो Ritu Jaiswal ने विकास का गंगा बहाया था अपने पंचायत में। और यही वजह है कि Ritu Jaiswal की लोकप्रियता बढ़ी, जगह-जगह Ritu Jaiswal को सम्मान मिला और यही वजह है कि Ritu Jaiswal को एक बड़ा नाम भी मिला। और यही वजह है कि Ritu Jaiswal ने आरजेडी की सदस्यता ग्रहण की। अपनी लोकप्रियता को देखते हुए पार्टी ने Ritu Jaiswal के बढ़ते कद को आगे बढ़ाया है और 2024 के लोकसभा चुनाव में Lovely Anand से चुनावी मैदान में भिड़ने के लिए Ritu Jaiswal को टिकट थमा दिया है।
देखिए, अगर शिवहर की हम बात करें, शिवहर की बात करें तो Lovely Anand वो प्रत्याशी हैं जो पूर्व में भी चुनावी मैदान में Sheohar Loksabha सीट से उतर चुकी है, क्योंकि शिवहर के बारे में सब लोग जानते हैं, यहाँ पर राजपूतों की एक बड़ी आबादी है और पूर्व में Lovely Anand के पति आनंद मोहन ने Sheohar Loksabha सीट का प्रतिनिधित्व किया है। सीताराम सिंह, बिहार विभूति सीताराम सिंह भी शिवहर के एमपी रहे हैं। तो ऐसे में Lovely Anand ने इस बार जेडीयू से सहयोग मांगा और जेडीयू ने Lovely Anand को चुनावी मैदान में भेजा। लेकिन शिवहर पर कई नामों की चर्चा थी आरजेडी से, नाम का चर्चा चल रहा था रमा सिंह का, नाम के चर्चा था अवनीश सिंह का, लेकिन शिवहर से आरजेडी ने अब Ritu Jaiswal का टिकट फाइनल किया है। Ritu Jaiswal फाइनली मैदान में उतर चुकी है। फिलहाल आप Today Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।